तो हमने चैप्टर वन का टेस्ट लिया था एक्स्टा एलिमेंट में से 1.5 और 1.6 का उसका क्वेश्चन नमबर 2 कर रहे हैं आप सभी बच्चे के पास एलिमेंट की बुक है घर पे और वह आप कर रहे हैं अच्छे से डाउट्स ले रहे हैं तो यह उसका एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नमबर 2 तो क्वेश्चन नमबर 2 क्या कर रहा है बिटा हमें मुल्टिप्लाई करना है क्यूब रूट अफ टू इन्टू फॉर्ट रूट ऑफ पाई ऐसा एक और क्वेश्चन मैंने पठानी है पब्लिक स्कूल के पेपर में जो आया था लास्ट कियर वो रि एक इजुब रूट अफ टू का टू की पावर वन बाइ रूट गया पाई की पावर वन बाय बीट्य है अगिव टट अब छब ब्ह इनको मल्टिप्लाई करना होता है ना एक वाद ध्यान लखना कि nth root same करना है क्या same करना है यहां पर यह cube root है मतलब 1 by 3 है और यहां पर यह fourth root है यानि कि 1 by nth root same नहीं है जहां 3 है यहां 4 है तो पहले इसको क्या बनाना पड़ेगा same तो 3 और 4 को same बनाने के लिए क्या सुचोगे LCM क्या सुचोगे बैठा तो 3 और 4 का LCM क्या होता है 12 तो 3 को 4 से multiply करके 12 बना दो लेकिन यह तो गलत हो जाएगा ऐसी अपनी मद्धी से 4 से multiply फोड़ना कर दोगे denominator को फिर numerator को भी करना पड़ेगा तब भी balance बनेगा न numerator को भी 4 से किया ओके multiply by यहां पर denominator में 3 है इसको 12 बनाने के लिए 4 है denominator में क्या है 4 है 12 बनाने के लिए इन्टू 3 तो गलत हो जाएगा उपर भी करना पड़ेगा तभी balance बनेगा तो इस इस 2 देस टू पावर 4 बाए 12 इन्टू 5 देस टू पावर 3 बाए 12 अब आपने एक रूल पड़ा हूँ है ना A की पावर M की पावर M क्या होता है और उल्टा लगाना पड़े तो या तो M अंदर ले आओ या तो अगर मैं M अंदर लाया तो A की M की M दूबारा लगा सकता हूँ तो यहां से मैं 4 अंदर ले आया और बाहर क्या रह गया और यहां पे मैं क्या अंदर ले आया बिटा अब यहां पे मैंने मल्टिप्लाई किया 2 की 4 क्या हुआ 16 यहां कर रहो मैं क्यूशन 16 की 1 बाए 12 125 की 1 बाए 12 अब देखा यार यहां पावर 1 बाए 12 है यहां पावर 1 बाए 12 है तो आपने क्या बना लिया तो अब आप मुल्टिप्लाई कर सकते हैं ऐसे 16 इंटू 125 की 1 by 12 और 16 इंटू 125 करोगे तो 2000 क्या आएगा 2000 करके देख लो रही बच्चों को जाद होता है 125 इंटू 8000 तो 125 इंटू 8000 तो 125 इंटू 8000 की पावर 1 by 12 इसको फर्दर के लिख सकते हो 12th root of यह यह एंसर है 12th root of यह मैं थोड़ा साप लिख देता हूं 12th root of 2000 is the right answer of this question most most important according to me